जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। U Victor Gyan YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं doctor Ajay Sharma, writer and educator, आपका आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम बिल्कुल डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं राजस्थान में एक भर्ती निकली हुई है विधि रचनाकार की, ठीक है। इसका नोटिफिकेशन आपने पढ़ लिया होगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया क्या है, बहुत सारे वीडियो आपने देख लिए होंगे। आज के इस वीडियो में हम डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं कुछ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिकों के ऊपर, जिनको लेकर आपके दिमाग में अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन चल रहे होंगे, ठीक है। जो ये विधि रचनाकार है इसको लेकर आपके दिमाग में अलग-अलग क्वेश्चन चलते होंगे, जैसे कि इसका जॉब प्रोफाइल क्या होता है, मतलब आप विधि रचनाकार बन जाओगे तो आपको काम क्या करना होगा, ठीक है। यूट्यूब पर कोई वीडियो नहीं है इससे रिलेटेड, ठीक है। वर्कलोड कितना ज़्यादा रहेगा, आपका जॉब टाइम कितना रहने वाला है, ठीक है। इसके अलावा आपका प्रमोशन किस तरीके से होगा, इसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, और सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन कि जब आप विधि रचनाकार बन जाओगे तो आपका पहले महीने का पेमेंट कितना रहेगा, प्रोबेशन पीरियड के दौरान आपकी सैलरी कितनी रहेगी, प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट होने के बाद में आपकी सैलरी कितनी रहेगी। इस तरीके के आपके दिमाग में अलग-अलग क्वेश्चन चल रहे होंगे और भी अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन चल रहे होंगे आपके दिमाग में। तो ओवरऑल आपके दिमाग में जितने भी क्वेश्चन चल रहे हैं ना, हर एक क्वेश्चन का आपको इस वीडियो में बिल्कुल ऑथेंटिक तरीके से विश्वसनीय जवाब मिलने वाला है, ठीक है। क्योंकि इस चैनल के माध्यम से हम कोशिश करते हैं आपको जो भी जानकारी प्रोवाइड करवाएं वो हंड्रेड परसेंट शत प्रतिशत बिल्कुल सही हो। तो यहाँ पर हम जो भी डिस्कस करेंगे बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है और आप उसके ऊपर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तरीके से विश्वास कर सकते हैं। अब हम अपने इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और इस चैनल के माध्यम से हम पूरे भारत में यदि कोई भी गवर्नमेंट वैकेंसी निकलती है तो उसके संबंध में बिल्कुल ठीक इसी तरीके का वीडियो बनाते हैं जिस तरीके का वीडियो हम यहाँ पर बना रहे हैं। तो ओवरऑल ये चैनल सब्सक्राइब करना आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसके माध्यम से आपको पता चलेगा बहुत सारी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण जानकारियाँ, सैलरी कितनी मिलती है, कैसे क्या सीन रहता है। और देखो प्यारे साथियों, आप किसी जॉब की पूरे डेडिकेशन के साथ तैयारी कर रहे हो, सपोज that आप विधि रचनाकार के तैयारी कर रहे हो अच्छे तरीके से, आपको अभी तक इसका जो जॉब प्रोफाइल है, Work Profile है, वर्कलोड है, इनके बारे में नहीं पता है। आपको अभी तक ये भी नहीं पता है कि यहाँ पर पहले महीने में सैलरी कितनी मिलेगी। लेकिन जब आपको इनके बारे में पता चल जाए और वो आपके अकॉर्डिंग हो, तो प्यारे साथियों आपका जो मोटिवेशन का लेवल है ना, वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। यदि आप आज सात आठ घंटे रेगुलर पढ़ रहे हो और यहाँ पर जो सैलरी है वो आपके अकॉर्डिंग हो, मतलब एक बहुत अच्छे खासी सैलरी मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा जो वर्कलोड है वो भी बहुत ज़्यादा रहने नहीं रहने वाला, जो जॉब प्रोफाइल Work Profile है वो भी आपके अकॉर्डिंग ही रहने वाला है।
तो आपका यहाँ पर जो तैयारी करने का लेवल है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। आप आज से ही लगभग 10, 12, 13, 14 घंटे रेगुलर पढ़ना शुरू कर दोगे, ठीक है। क्योंकि देखो सैलरी हमें सबसे ज़्यादा मोटिवेट करती है और हम कोई जॉब की तैयारी कर रहे हैं, वहाँ पर काम बहुत ही स्मूथ हो, बहुत ही सही ढंग का काम हो, ठीक है, आपके अकॉर्डिंग काम हो, तो वहाँ पर भी हमारा मोटिवेशन लेवल बढ़ जाता है। तो आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, आपके जितने भी दोस्त हैं सभी के साथ एक बार जरूर शेयर करो, क्योंकि हमारा मोटिवेशन का लेवल केवल यही रहता है। आप जब वीडियो को लाइक करते हो, एक प्यारा सा कमेंट करते हो, ठीक है, वो भी पॉजिटिव वाला, इसके अलावा आप लाइक करते हो, चैनल को सब्सक्राइब करते हो, तो हमें एक मोटिवेशन मिलता है कि जो हम यहाँ पर काम कर रहे हैं ना, वो आप लोगों को पसंद आ रहा है, वो आप लोगों के हित का है, ठीक है, ये हमें महसूस होता है। तो प्लीज़ आपके एक छोटे से लाइक से, छोटे से सब्सक्राइब से हमें एक बहुत अच्छा खासा मोटिवेशन मिलता है, काम करने के लिए एनर्जी मिलती है। क्योंकि यहाँ पर ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ना, लगभग 12-13 मिनट का वीडियो होगा, लेकिन इस 12-13 मिनट के वीडियो के पीछे हमने कम से कम 4-5 घंटे मेहनत की, तब हम ये वीडियो बना पा रहे हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर शुरुआत करने वाले हैं और यहाँ पर मैं जो आपको सैलरी के बारे में बता रहा हूँ ना, ये प्यारे साथियों 2024 के अकॉर्डिंग हम डिस्कस करेंगे और बिल्कुल 100% ओरिजिनल सैलरी स्लिप है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर जॉब प्रोफाइल के बारे में समझाता हूँ कि काम क्या करना होगा। हमने यहाँ पर बिल्कुल बाकायदा गूगल से सर्च किया है, बिल्कुल ऑथेंटिक, और उसको हमने लिखा है और फिर उसी को मैं आपको पढ़कर बताने वाला हूँ, समझ में आ जाएगा बिल्कुल आसान शब्दों में। जो विधि रचनाकार सरकार के लिए बिल, अध्यादेश, नियम, विनियम और अन्य कानूनी दस्तावेजों का मसौदा तैयार करने के लिए जिम्मेदार होता है, ठीक है। The Vidhi Rachanakar is responsible to drafting bills, ordinance, rules, regulations and other legal documents for the government, ठीक है। दोनों लैंग्वेज में आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा कि जो विधि रचनाकार है वो रेस्पॉन्सिबल होता है बिल ड्राफ्टिंग के लिए, ऑर्डिनेंस के लिए, रूल्स के लिए, रेगुलेशंस के लिए एंड अदर लीगल डॉक्यूमेंट्स के लिए जो गवर्नमेंट से रिलेटेड है, ठीक है। इसके अलावा नियोक्ताओं को मुद्दों पर चर्चा करना, ठीक है, बिलों को पढ़ने और बहस करने, वर्तमान कानून में संशोधन का सुझाव देने के लिए उप समिति और समितियों का गठन और नेतृत्व करना होगा। जो विधि रचनाकार है वो क्या काम करता है, बिलों को पढ़ने का काम करता है, ठीक है, फिर उनसे संबंध में बहस करता है, वर्तमान कानून में संशोधन लाने की कोशिश करता है, ठीक है, वर्तमान कानून में जो संशोधन लाने हैं उसके संबंध में सुझाव देता है, ठीक है, सुझाव देने के लिए वो क्या करता है, उप समिति और समितियों का गठन करता है। मुद्दों को सुनने और नए कानून और विनियमों को समझाने के लिए उम्मीदवारों को जनता से नियमित रूप से मिलना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ वर्क जॉब प्रोफाइल है जो आपको काम करना पड़ेगा एज ए विधि रचनाकार, ठीक है। अब यहाँ पर आपका जो काम रहने वाला है वो वर्क फील्ड टाइप का नहीं रहना, फील्ड वर्क टाइप का नहीं रहने वाला, ऑफिस टाइप का आपका काम रहेगा। आपको एक ऑफिस मिलेगा, उसमें ऐसी लगी रही होगी और वहां पर आपको मस्त तरीके से बैठकर काम करना होगा, ठीक है।
तो जो प्रोफाइल समझ में आ गया होगा। वर्कलोड की मैं बात करूं तो वर्कलोड प्यारे साथियों बिल्कुल ना के बराबर है, ठीक है। ऑफिस टाइम के बारे में डिस्कस करें तो मोस्टली आपका 10 बजे से लेकर, ठीक है, शाम के 5 बजे तक आपका ऑफिस टाइम रहने वाला है। संडे सैटरडे आपका ऑफ रहने वाला है। इसके अलावा जो भी हॉलीडेज आएंगे उसमें आपका ऑफ रहेगा। बहुत अच्छे खासे तरीके से यहाँ पर आपका प्रमोशन होगा, ठीक है। एलिजिबिलिटी के बारे में डिस्कस कर ले तो bachelor of law 2 years course under the old scheme and 3 year course under the new scheme और a bachelor of law professional of a university establish by law in the India, ठीक है। मतलब आपके पास कानून से रिलेटेड कोई, लॉ से रिलेटेड कोई डिग्री होनी चाहिए जो भी एक ऑर्गेनाइज यूनिवर्सिटी के द्वारा, ठीक है। और यहाँ पर मैं यदि सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में डिस्कस करूं तो सिलेक्शन प्रोसीजर में क्या होगा, आपका एक पहले रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद में आपका इंटरव्यू होगा, ठीक है। यहाँ पर ध्यान रखना आपका रिटन में एग्जाम होगा जहां पर आपको लिखना होगा, ठीक है, राइटिंग का काम करना होगा, लिखना होगा। और एज लिमिट के बारे में डिस्कस करें, आपकी एज कम से कम 21 साल होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा 40 वर्ष होनी चाहिए यदि आप जनरल कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो। ओबीसी वाले कैंडिडेटों को 3 साल की छूट है, एससी एसटी वाले कैंडिडेटों को 5 साल की छूट है। जो अदर स्टेट के कैंडिडेट है वो यहाँ पर जनरल में शामिल होने वाले हैं, ठीक है। तो ये आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में डिस्कस करें तो यहाँ पर आपके दो तरीके से एग्जाम होंगे, ठीक है। और सौ सौ नंबर के टोटल दोनों एग्जाम होंगे, टोटल 200 नंबर का होगा। और वर्णनात्मक लिखित परीक्षा होगी, मतलब डिस्क्रिप्टिव आपका एग्जाम होगा यहाँ पर। और आपने इसका सिलेबस देख लिया होगा, नहीं देखा तो आप इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन के ऊपर जाकर चेक कर सकते हैं। और उसके बाद में यहाँ पर आपका इंटरव्यू होने वाला है, जिसके बेस पर आपका यहाँ पर फाइनली सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब सबसे मेन डिस्कस करते हैं कि आपको पहले महीने में सैलरी कितनी मिलेगी। अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज एक बार चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, जितने भी दोस्त हैं सभी के साथ एक बार जरूर शेयर करो। बयालीस सौ ग्रेड पे की जॉब रहने वाली आपकी लेवल 11 में आने वाला है। बेसिक पे चौंतीस हजार आठ सौ रुपये से लेकर एक लाख उन्नीस हजार सात सौ रुपये तक रहने वाला है। पे बैंड तिरानवे सौ रुपये से लेकर चौंतीस हजार आठ सौ तक होने वाला है। अब हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। देखो आपका जो पहले महीने का, देखो प्रोबेशन पीरियड के दौरान आपको कितनी सैलरी मिलेगी, तो प्रोबेशन पीरियड के दौरान आपको छब्बीस हजार पाँच सौ रुपये फिक्स अमाउंट मिलेगा शुरू के 2 साल तक, ठीक है, क्योंकि राजस्थान में प्रोबेशन पीरियड का सिस्टम रहता है। तो शुरू के जो 2 साल होंगे उसमें आपको केवल छब्बीस हजार पाँच सौ रुपये सैलरी मिलेगी, किसी तरीके का कोई अलाउंस नहीं मिलेगा, केवल ये अमाउंट रहेगा, इसमें किसी तरीके का कोई इंक्रीजमेंट नहीं होगा। जैसे आपका प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद में आपकी रियल सैलरी शुरू हो जाएगी। सैंतीस हजार आठ सौ रुपये आपका पहले महीने का बेसिक पे रहेगा। फिलहाल में जो डीए की रेट है छियालीस परसेंट है, हमने यहाँ पर पचास परसेंट कैलकुलेट किया है, लेकिन जब तक आपका 2 साल का प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट होगा तब तक ये जो डीए लगभग साठ परसेंट तक पहुंच जाएगा, लेकिन हमने साठ परसेंट नहीं, यहाँ पर पचास परसेंट ही लेके चला है, तो अट्ठारह हजार नौ सौ रुपये आपका डीए हो जाता है। एचआरए अभी फिलहाल भी नौ अट्ठारह सत्ताईस का रूल है, राजस्थान में नौ अट्ठारह का रूल है, लेकिन जैसे डीए पचास परसेंट प्लस होगा तो ये दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, मतलब राजस्थान में दस परसेंट और बीस परसेंट का रूल बन जाएगा। हमने बीस परसेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपका एच आर ए कैलकुलेट के लिए तो सात हज़ार पाँच सौ साठ रुपये आपके एच आर ए के बन जाते हैं। ट्रांसपोर्ट अलाउंस के आपको यहाँ पर छत्तीस सौ रुपये मिलेंगे, डी ए और टी ए के आपको यहाँ पर अट्ठारह सौ रुपये मिलेंगे। तो इस तरीके से आपकी टोटल ग्रोस सैलरी बनेगी पहले महीने की sixty nine thousand six hundred sixty rupees, जो कि एक बहुत अच्छा खासा अमाउंट है। इसमें कुछ डिडक्शन हो जाएंगे, जैसे आपका जीपीएस कट जाएगा five thousand six hundred seventy rupees का, जीआईएस कट जाएंगे आपके वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ का, टोटल डिडक्शन हो जाएगा आपका five thousand seven hundred nineteen rupees, ninety rupees का, ठीक है। अब यहाँ पर जो आपका जीपीएस कटे, कटा है ये विद इंटरेस्ट जब आप रिटायरमेंट लेके आओगे तब आपको वापस मिल जाएगा, ठीक है, इकट्ठा होकर आपको ये वापस मिल जाएगा। जीपीएस के एक अलग सिस्टम होता है, देखो क्या होता है, जिस दिन आपकी ज्वाइनिंग होगी उसी दिन गवर्नमेंट के द्वारा आपका एक एनपीएस, जीपीएस अकाउंट खोला जाएगा। जितना अमाउंट आपका इसमें डिडक्ट हो रहा है, मतलब कटेगा, वो अमाउंट आपके जीपीएस अकाउंट में ऐड हो जाएगा और लगभग उतना ही अमाउंट गवर्नमेंट अपनी खुद की तरफ से बिल्कुल एक्स्ट्रा में आपके इस जीपीएस अकाउंट में ट्रांसफर करेगी। तो ओवरऑल आपके महीने में जो जीपीएस अकाउंट में कितना अमाउंट आएगा, दो गुना अमाउंट आएगा। एक तो आपका कटा जो, और एक इतना ही अमाउंट गवर्नमेंट ने आपको बिल्कुल फ्री में दे दिया वो और, ठीक है। तो यहाँ से थोड़ा सा मोटिवेशन मिला होगा कि यार जीपीएस में तो जितना ज़्यादा कटे उतना ही ठीक है, क्योंकि जितना आपका कट रहा है उतना गवर्नमेंट आपको फ्री में दे रही है, ठीक है। तो ये आपको सिस्टम समझ में आ गया होगा। जीआईएस के एक सौ बीस रुपये आपके कटेंगे, ये आपको कभी रिटर्न नहीं मिलेंगे, लेकिन इनसे आपको बहुत अच्छी लाइफ सिक्योरिटी मिल रही है, ठीक है। तो अब हम सबसे मेन डिस्कस करते हैं कि जब आप प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट कर लोगे तो आपकी पहले महीने की कम से कम कितनी सैलरी रहने वाली है, तो वो रहेगी प्यारे साथियों sixty three thousand eight hundred seventy rupees. Repeat कर रहा हूं, कम से कम आपकी पहले महीने की सैलरी होगी प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट करने के बाद sixty three thousand eight hundred seventy rupees, कम से कम बता रहा हूं मैं, क्योंकि जब तक प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट होगा तब तक डीए बढ़कर लगभग साठ परसेंट हो जाएगा। हमने यहाँ पचास परसेंट कैलकुलेट किया, कैलकुलेट किया क्योंकि हमने यहाँ पर कम से कम लेके चला है, ठीक है। बहुत अच्छी खासी आपको सैलरी मिलेगी। ये मान के चलो कि प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट होने के बाद आपको लगभग सत्तर हजार के आसपास सैलरी मिलेगी पहले महीने की। बहुत अच्छा खासा अमाउंट है। सैलरी में इंक्रीजमेंट मेनली दो तरीके से तो होगा ही होगा। बेसिक पे हर साल तीन परसेंट बढ़ेगा, डीए साल में दो बार बढ़ेगा, एक बार जनवरी में, दूसरा जून जुलाई में। एवरेज लेके चले तो पाँच परसेंट से लेकर आठ परसेंट के बीच में आपका डीए बढ़ने वाला है, ठीक है। और इसके अलावा बहुत अच्छा खासा सीन है, बहुत शानदार तरीके से प्रमोशन होंगे, बहुत गजब की नौकरी है, बहुत रेपुटेशन वाली नौकरी है। सारा सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा। अभी भी कोई क्वेश्चन बचा हुआ है जल्दी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ, और कोई क्वेश्चन नहीं बचा है, सभी क्वेश्चनों का आंसर मिल गया है, वीडियो बहुत अच्छा लगा तो प्लीज एक प्यारा सा कमेंट करो और प्यारा सा कमेंट करते हुए वीडियो को लाइक कर दो, दोस्तों के साथ शेयर कर दो और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों।